नियूज एटीन इंडिया ना चौपाल कारिक्रम मा महमान बन्या चुए केंड्रिया मंत्री मंसुख मांडरी विया सिधा जपने लईजिये त्यां तो वो स्पीड वो रफ्तार वो दिशा सही है आपके हिसाब से किस तरह से हम बढ़ रहे हैं मोधी सरकार के सो दिन और हंड्रेड डेज का एजन्डा को में बजेट के साथ जोड़ूँगा इसलिए कि आप जब विक्सित भारत की बात करते हैं मोधी जी ने जब हम आजादि का अमरूत महसव वर्ष मना रहे थे उस वक्त रेड फोर्ट से अपने संबोधन में कहा कि हम 2047 में भारत को विक्सित राष्ट बनाएंगे जब हमें विक्सित राष्ट बनाना है तो उसके लिए हमें एक डिटेल वर्ट प्लान तयार करना होगा और डिटेल वर्ट प्लान यानि की एक्शन प्लान जब आप तयार कर रहे हैं तब आपको कब क्या करना है प्रतिवर्ष क्या करना है वो आपको रोड मैप से डिसाइ करना पड़ेगा डूरिंग कोविड क्राइसिस हम सब लोग डाउन में थे लेकिन मोदी जी के मंत्री मंदान और मोदी जी के सारा अधिकारी ओर 2047 के एजंडा को तैयार करने में जुटे हुए थे हमारी दीन में पांच-पांच घंटे तक मीटिंग चलती थी और उससे जो हम ने रोड मेड बनाया 2047 का याने के 25 साल में जब देश-आज़ादी का श्रताभदिवर्श मनाता हो तब हमें विक्सित बनना है तो विक्सित बनने के लिए मैं आपको एक नहीं करते तो लक्ष तक आप पहुंचने में दिक्कत होगी लेकिन एक बार रोड ताई कर लेंगे कि यह रोड से चलना है यहां तक पहुंचना है तो यह स्पीड से जाना होगा यह रोड पर कितना गड़ा है नहीं है आपको पहले से पता चलता है उसके आधार पर जब 2047 क के एजनडा कं तयार कर रहा है या तो यह विजन के साथ चल रहा है तब देश में इंफरास्ट्रक्शर कोई भी कंटे को डाउल आउलट होना है तो देश के इंफरास्ट्रक्शर इंट्रनेशनल स्टैंडर के होना चाहिए तो infrastructure के लिए मुझे पता है मैं तो UPA government में भी MP था तो उस वक्त जब budget आता था और 2004 में पहला budget हमारा बना वो infrastructure के पीछे 2,40,000 करोड का budget था दिस यार वो budget बढ़के हुआ 11,000,000 करोड रुपया और ये 5 साल में 15,000,000 करोड रुपया प्रतिवर्श का हो जाएगा एक continuous 15 साल तक रहेगा तब जाके हम international standard का infrastructure देश में खड़ा कर पाएंगे वैसे ही ये से ही उपलक्ष में इस budget में हमने infrastructure के लिए budget आवन्तित करा वैसे ही उसके आधार पर 100 दिन हमें 100 दिन में क्या करना चाहिए तो उसके लिए one year और five year एजन्डा तेयार होता है हमारी सरकार ने पास साल में मोधी थ्री गवर्मेंट में मैंने चार बार मोधी गवर्मेंट में ओथ लिया है मोधी वन, मोधी टू और मोधी थ्री तो भीच में मैं इंडिपैंगेंट चार्ज मिनिस्टर था केबिनेट मिनिस्टर बना तो मेंने चार बार रोथ हूआ मैंने देखा है मोधी जी की कारिय शयली हो अमने दिशा देते हैं, दर्षन देते हैं उसमें हर टाइमिंग के साथ काम हो टाइम पे काम हो और फोकस एटेंशन से काम हो कोई भी हमारी योजना ऐसी नहीं होगी जो हमने योजना लॉंच कर दी लेकिन टाइम पर उसका इंप्लिमेंटेशन ना हुआ हो 100 डेज में मैं मेरी मिनिस्ट्री की बात करूँ तो हमने कहा था कि हम इस्रम पोर्टल को स्टेंदन करेंगे और उसका एक्सेस बढ़ाएंगे हमने कर दिया 100 डेज में हमने कहा था कि हम EPFO में IT स्ट्रक्चर को रिफॉम करेंगे हमने कर दिया ऐसे खेलों क्षेत्र में हमने कहा था कि हम हमारे खेलाडी है में विधायक था 25 साल पहले में 2002 में विधायक था बाद में मैं MP बना मंत्री हूँ तो मुझे 25 साल का अनुभव मोदी जी के साथ काम करते हुए मैं स्वयम तो बागशाली हूँ कि यह से नेत्रूतों के नीचे मुझे काम करने का आउसर मिला जिसमें दो चीज में सिखा हूँ मोदी जी विजनरी लिडर है 2002 में विधायक थे और उस वक्त मोदी जी हमें बात करते थे सोसिल मीडिया की जब एकदम प्राइमरी लेवल पर सोसिल मीडिया थे जब विधायक की मीटिंग होती थी तो मोदी जी टेबल लगाते थे और सभी को 2002 की बात कर रहा हूँ वो सभी को कहते थे आप मेल आईडी ओपन करो आप ट्विटर में एकाउंट खोलो फेस्बुक में एकाउंट खोलो यह करना है बाद में पूछते थे कितनी ट्विट करा फेस्बुक में क्या डाला यह समय में वो बोलते थे कि आने वाले दिनों में सुस्यल मीडिया का समय आएगा और सुस्यल मीडिया चुनाव की दिशाताई करेगा जो हमने 2004 में देखा और आज देख रहे है यह विजनरी व्यक्ति है और विजन को इंप्लिमेंट करने के लिए और टाइम में बहुत मानते आपने देखा होगा कभी प्रधान मंत्री जी की कोई रेली एनाउंस हो गए आप तो मीडिया से जुड़े हुई है जा बारिश हो गई उसके बाद भी वो गई अभी जमशिद कभी आपने देखा होगा कि मोदी जी ने एक सप्ता पहले तै हो गया कि मोदी जी की रेली यहां पर है और कैंसल हुई हो कभी नहीं होगा दूसरा एक वर्क कल्चर बदल गया एक समय था जिस समय में लीडर को तो लेट ही आना होता है ऐसा एक वर्क कल्चर और परसेप्शन बना था तो बाद में तो क्या होता था ग्यारा बजे का टाइम था जनता ही बारा बजे आती थी उसको ऐसा था कि लीडर तो जाड़ा बारा बजे आएंगे तो यह वर्क कल्चर बदल गया मोदी जी टाइम पे पहुचते हैं टाइम पे कारकरम चालू होता है टाइम पे कारकरम पुरा होता है इस हिसाब से मैं कहो तो मोदी जी एक्शन करने वाले विजनरी लीडर है और इसलिए पिछले 10 साल में जो देश में आउट्पुट मिला है वो आउट्पुट और आगे मिलते रहेंगे मैं आगे बढ़ू आपने क्योंकि प्रदाहन मंत्री का जिकर किया मैं PCI टीम से रिक्वेस्ट करूँगा अगर हम वो वीडियो चला पाएं जो प्रदाहन मंत्री पैर अलंपिक खिलाडियों से मिले जिस सरह का परसनल टश था वो अगर हम वीडियो एक बार चला पाएं सर बाटी लोगों के लिए आप PM का मतलब होता है कि प्राइम मिनिस्टर और हम सब के लिए आप PM का मतलब है परम नित्पर सब्सक्राइब के लिए इस वार दिनकी सबसे ज़्यादा पॉपलर हुई महां तो तुमने दिन निकाल दी है अब गर में क्या होगा तरह है सिवरन सर ये जितना अच्छा बड़ के दिखारत नहां नि सर मैंने जो नोट किया इस वीडियो में आप उनकी पसनलिटी का पस्पेक्टिव ज्यादा बैतर बता सकते है उनका जो पसनल टच है खिलाडियों के साथ वो कहते हैं वो बधोई वाला फिर कहते हैं मेरा चूर्मा कहां है फिर वो दूसरे खिलाडी से बात करते हैं जब तेरे से पहले मिला तो इतना छोटा था फिर एक खिलाडी कहता है मेरे माता पिता से आपकी बात हुई थी सब का नाम पता है कहां के हैं क्या कर रहे हैं ये परसनल टच और प्रदार मंत्री को सब व्याद भी रहता, आप भी वहाँ पर मौजूते, क्या एक्स्पिरेंस था? मैं आपको के इंसाइड स्टोरी बताऊंगा, क्योंकि परालेम्पिक्स खेलाडियों को मिले तब मैं तो साथ में ही था, तो मोदी जी कोई चीजों को केवल मस्तिशक से सोचते हैं, ऐसा नहीं है, वो हाट से फिल करते हैं और हाट से उसको हाटली लेते हैं, मैं देखा और के आचरियों हुआ, मैं नहीं जानता था, इतने खेलाडियों को ये जानते थे, और शायद फोटी फाईव मिनिट तक, प्रधान मंतरी जी ने इंडिविजुल पेरलेम्पिक्स खेलाडियों के साथ बातचित करी, और डिटेल और जब वहाँ बातचित करते थे, हार खेला गया था ऐसा करके एक एक खेला एक एक प्रेयर के साथ बातचित कर रहे थे उसके परिवार परिवार में कितने सदश्व है और उस क्या कर रहे है वहां तक उसके पास information होती थी और सब भी मेरे पिरालंपिक्स खिलाडियों ने जब विदाई करा यहां से तब एक कारेकरम आयोजीत हुआ था वर्चुली तो मैं उसमें भी जुड़ा था जी सब खिलाडियों भी थे तो पिरालंपिक्स खिलाडियों इतना उस्वा से बोड रहे थे कि साब हम रेकोर्ड ब्रेक करके आएंगे तब मोदी जी ने कहा था मुझे पूरा विश्वास है आप में जो जजबा है उस फिरम बताता है कि आप देश का नाम रोशन करेंगे तो जो हमारा 19 मेडल था यही हमारे प्लेयर ने 29 मेडल कर दिया प्रेम हूफ जब बात कर रहे थे कई खिलाड़ी ऐसा बोड रहे थे कि साब मैं इसलिए इस बार अच्छा परफोर्मंस करा कि लास्ट बार जब आप प्लेयर से बात कर रहे थे टोक कर रहे थे तो मैं आपसे बात नहीं कर पाया था क्योंकि मैं मेडल लेके नहीं आया था लेकिन इस बार मैंने तई करा था कि मैं मेडल लेके जाऊंगा और मैं मुदी जी के साथ बात चित करने का मुझे आउसर मिले यह जजबा प्लेयर में मैंने देखा, तब हमें लगता है कि देश केसे बदल रहा है, देश केसे आगे बढ़ रहा है, और नया भारत का केसे निर्मान हो रहा है। स्वासमंत्री, स्वासमंत्री कोरोना संकट के समय और अभी भी आप, तो कुछ फर्क महसूस करते हैं, थोड़े जयदा स्पीड ब्रेकर हैं, मतलब कहा जाता है साब कि आप वो वैसी धमक से सरकार हैं। हम मैजोरिटी है, हम 272 नहीं है, हम 293 के साथ सरकार में आये हैं। दूसरा, हम जो लोग हारे हुए हैं, ए लोगों के सामने questions हैं, हम उसको हार जीत के जगह पे जनता का आशिरवात के रूप में लेते हैं। जनता नहीं हमें आशिरवात दिया है, हम ना एरोगंट हैं, आपने देखा होगा। प्रदान मंत्रि जी ने ना कभी, जो भी हमें जंताने आशिरवात दिया है, हमें काम करने के लिए, जंताने बहुमत से सर्कार बनाने के लिए, NDA को मेंड़े दिया है, तो हम मोदी 1, मोदी 2 और मोदी 3, कि जो हमने एजन्डा 2004 में सेट करा है वो एजन्डा के मुताबित आगे बते हैं मैं ये सवाल इसलिए बार-बार पूछ रहा हूं कि जो परसेप्शन है वो सकता है गलत तो आप सही करिएगा कि मोधी सरकार जो मतलब मोधी 2.0 था वो मोधी 3.0 धमक के साथ नहीं है विपक्ष के शब्दों में कतित रूप से ताना शाहिया मतलब बुल्डोज नहीं आप जैसे कई फैसले वापिस हुए सर इंडेक्सेशन का फैसला था इसके लावा लेटरल एंट्री का फैसला था ब्राटकास्ट बिल भी होल पर वक्फ को भी जेपी सी मतलब ऐसे बहुत लंबी एसर पांच से छे आप मेरे से बहतर जानते हैं तो राहुल जी कहते हैं कि सरकार उनकी है चला हम रहे हैं इसको अगर आप बता पाए राहुल गांधी वो डंके की चोट पर कहते हैं कि सरकार उनकी है चला हम रहे हैं और 240 अब है अब वो 303 वाला मॉडल नहीं है सरकार का राहुल गांधी सरकार चला रहे हैं वो ऐसा कहते है उससे हमें लेना देना नहीं है देश की जनता की अपेक्षा क्या है उसको पूरा करना यह हमारी जिम्मेवारी है इरिस्पोंसिबल बिहेवियर मैं यह मानता हूँ कि कोई भी रादनेता हो जो भी पोजिशन पर हो वहाँ behavior responsible होना चाहिए ए इंडिया है ए भावना से चलने वाला देश है